सो हेलो फ्रेंड, पिछले वीडियो में हम लोग ने गुजरात बीओई से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर किए थे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो उस क्वेश्चन में एक डाउट था जो कि Bagasse के combustion से रिलेटेड था। तो आज के वीडियो में, वीडियो में हम लोग उस क्वेश्चन को तो डिस्कस करेंगे ही, साथ में हम लोग जानेंगे कि Bagasse होता क्या है, ठीक है, कहाँ पर इसका यूज किया जाता है, क्यों किया जाता है, और वन के जी Bagasse के combustion के लिए, ठीक है, यहाँ पर हम लोग दोनों के बारे में बात करेंगे, ड्राई बेसिस और वेट बेसिस के बारे में, दोनों का फंडा समझेंगे कि Bagasse वन के जी अगर Bagasse को हमको जलाना है तो कितना के जी Theoretical एयर हमें रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। तो Theoretical एयर का पूरा कैलकुलेशन हम लोग समझेंगे। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होगा, वीडियो के साथ बने रहे और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बिना समय का वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो देखिए यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन लिया है, जैसे कि theoretical air required for combustion of one K G of bagasse. तो ये क्वेश्चन जो कि है पूछा गया था, ठीक है, इसमें चार uh, जो थे वो ऑप्शन दिए गए थे, जिनमें से दो आंसर जो है वो हो सकते हैं। सिक्स के जी भी हो सकता है वन के जी Bagasse को जलाने के लिए, ठीक है, Theoretical एयर का रिक्वायरमेंट, और तेरह पॉइंट सेवन जो कि हमने आंसर बताया था वो भी हो सकता है, लेकिन वहाँ पे कुछ कंडीशन जो है वो अप्लाई करना पड़ेगा। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था, क्वेश्चन में आपको कोई कंडीशन नहीं दिया गया था, इवन ये भी नहीं बताया गया था कि क्वांटिटी क्या होगा, वन के जी होगा, दो के जी होगा या कितना होगा, ठीक है, या ड्राई बेसिस होगा या वेट बेसिस होगा। तो यहाँ पर खैर उस क्वेश्चन को हम लोग और यहाँ पे थोड़ा डीपली समझते हैं, ठीक है। देखिए तो theoretical air required for combustion of one K G of bagasse, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसको कैलकुलेशन करने से पहले हम लोग जानते हैं कि ये Bagasse जो होता है वो क्या होता है। तो आपने जैसे शुगर केन खाया ही होगा, ठीक है। तो शुगर केन जब जो आप खाते हैं, शुगर केन जिसको ईख भी बोला जाता है या कहीं कहीं गन्ना भी बोला जाता है, अलग अलग स्टेट में अलग अलग इसके नाम जो है पुकारे जाते हैं। आपके स्टेट में क्या बोला जाता है इसे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। तो आप जो ये गन्ना खाते हैं या गन्ने के से जो रस निकाल लिया जाता है तो जो उसको अवशेष बचते हैं उसको Bagasse कहा जाता है। अब इस Bagasse का बहुत ज़्यादा उपयोग उपयोग किया जाता है, ठीक है, आपके जैसे जानवर को चारे के रूप में भी किया जाता है, और चूंकि इसका एक अपना एक कैलोरिफिक वैल्यू होता है तो इसलिए इसे एज ए फ्यूल के तौर पे भी काफ़ी तौर पे यूज किया जाता है। boiler में इसे एज ए फ्यूल, जैसे कोयला का यूज किया जाता है तो कोयले के जगह इसे फ्यूल के रूप में जो है वो जलाया जाता है, वहाँ पे combustion होता है, हीट रिलीज होता है और उससे स्टीम जनरेट किया जाता है। अब उस स्टीम जनरेशन से उस स्टीम को आप प्रोसेस किसी हीटिंग में यूटिलाइज कर सकते हैं या पावर जनरेशन के लिए भी यूटिलाइज कर सकते हैं। ओके, तो ये Bagasse से रिलेटेड कुछ जानकारी हो गई। बाकी यहाँ पर जो मेन टॉपिक हमारा है वो थ्योरेटिकल एयर को रिक्वायर, थ्योरेटिकल एयर कितना रिक्वायर है, ठीक है, उस, उसको हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। ओके, तो देखिए ये कुछ इस तरह का Bagasse होता है, इसको आप ड्राई फॉर्म में देखेंगे तो कुछ इस तरह का होगा, और अब इसको वेट फॉर्म में देखेंगे तो इस तरह का लगेगा, यानी ये जस्ट जो है वो अभी इससे रस जो है वो निकाला गया है, ठीक है। और इस तरह से इससे फ्यूल के रूप फ्यूल के रूप में आप इसे यूज कर सकते हैं, इसका combustion करके। ओके, अब हमें थ्योरेटिकल एयर या साइकोमेट्रिक एयर या minimum minimum air required for one K G, ये तीनों एक ही चीज़ होता है, ठीक है, इसीलिए इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो थ्योरेटिकल एयर हमें अगर Bagasse का निकालना है तो Bagasse का कंपोजिशन हमें पहले पता होना चाहिए। तो मैंने एक जैसे सैंपल यहाँ पे लिया है और उसके एग्जांपल के तौर पे माना है कि कार्बन परसेंटेज जो है वो फिफ्टी परसेंट है, ठीक है, हाइड्रोजन फाइव परसेंट है, ऑक्सीजन फोर्टी थ्री परसेंट है, एस परसेंटेज टू परसेंट है, ठीक है। और मॉइस्चर चूंकि हम लोग पहले ड्राई बेसिस मान रहे हैं इसलिए इसमें कोई मॉइस्चर नहीं माने हैं, ठीक है, मॉइस्चर को हम लोग बाद में कंसीडर करेंगे, ठीक है, पहले हम लोग ड्राई बेसिस पे निकाल लेते हैं। ओके, अब देखिए ये पैरामीटर चेंज भी हो सकते हैं, ये जस्ट टॉपिक को समझने के लिए और कैलकुलेशन को निकालने के लिए। अगर आपको पास ये डाटा है तो आप भी कैलकुलेट करके निकाल सकते हो। ओके, तो देखिए इसको कैलकुलेट करने के लिए हमें सबसे पहले हमें combustion इक्वेशन से कार्बन के लिए कितना ऑक्सीजन चाहिए, हाइड्रोजन के लिए, क्योंकि यहाँ पे मेनली दो आपका कंबस्टिबल एलिमेंट है, कार्बन है और हाइड्रोजन है, ठीक है। ऑक्सीजन जो होता है वो ऑक्सीजन को माइनस करना पड़ेगा क्योंकि ऑक्सीजन जो होता है वो ऑक्सीजन का एक रोल निभाता है यहाँ पे, इसलिए ऑक्सीजन यहाँ पे जो होगा वो माइनस हो जाएगा। फाइनली हम लोग आगे देखेंगे तो देखिए combustion इक्वेशन में यदि जाएंगे तो यहाँ से इस इक्वेशन से आपको पता चल जाएगा कि बारह के जी जो कार्बन होता है बत्तीस के जी ऑक्सीजन को लेकर चौवालीस के जी कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड से तो हमको यहाँ पे लेना देना नहीं है। यहाँ पे बारह के जी के लिए अगर बत्तीस के जी हमें ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट है तो हमें वन के जी कार्बन के लिए बत्तीस बाय बारह यानी कि two point six seven oxygen चाहिए, ठीक। उसी तरह हाइड्रोजन का निकालेंगे तो हाइड्रोजन के लिए वन के जी हाइड्रोजन के लिए बत्तीस बाय फोर हो जाएगा और एट के जी हाइड्रोजन का रिक्वायरमेंट होता है, यानी वन के जी हाइड्रोजन को जलाने के लिए हमें एट के जी ऑक्सीजन ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट होता है। ओके, तो यहाँ पर जो हम लोग निकाले हैं वो ऑक्सीजन हो गया। तो कार्बन के लिए ये वन वन के जी के लिए हो गया, लेकिन जो हमारा क्वेश्चन में दिया गया है, क्वेश्चन में जो दिया गया है फिफ्टी परसेंट जो है वो आपका कार्बन है, तो फिफ्टी परसेंट यानी कि पॉइंट फाइव, ठीक है, और ये फाइव परसेंट हाइड्रोजन का मतलब पॉइंट जीरो फाइव। तो अगर वन के जी में इतना है तो इतना में कितना होगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हाइड्रोजन के लिए निकल जाएगा, ठीक है, ये कार्बन के लिए निकल जाएगा।
माइनस पॉइंट फोर थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग यदि इसको कैलकुलेट करेंगे तो वन के जी Bagasse के लिए जो आपका ऑक्सीजन निकल के आएगा वो one point three zero five K G oxygen जो है वो निकल के आएगा। तो ये तो ऑक्सीजन निकल के आ गया, लेकिन हमें Theoretical एयर चाहिए। तो Theoretical एयर जो होगा, Theoretical एयर के लिए पॉइंट टू थ्री जो बाय मास जो आपका बाय वेट जो आपका एटमॉस्फेरिक में एयर होता है, ठीक है, ऑक्सीजन होता है, उससे हम अगर डिवाइड कर देंगे तो आपका जो Theoretical एयर जो है वो निकल के आ जाएगा five point six seven K G air पर के जी ऑफ Bagasse. तो ये जो निकल के आया वो ड्राई के लिए निकल के आया, ठीक है, ड्राई Bagasse के लिए। ओके, अब यहाँ पर हमको एक चीज़ क्लियर कर लेना है कि ये जो ड्राई के लिए निकाल निकाले हैं और ये जो निकाले हैं वो Theoretical एयर निकाले हैं, चूँकि जैसा क्वेश्चन में पूछा गया था। अगर एक्चुअल एयर निकालना है तो फिर ऑक्सीजन का हमको एक रिक्वायरमेंट चाहिए और ऑक्सीजन के तौर पे हम लोग फिर एक्चुअल एयर निकाल सकते हैं। चूँकि क्वेश्चन में Theoretical एयर पूछा है इसलिए सिर्फ Theoretical एयर ही हम लोग यहाँ पे निकाल के छोड़ रहे हैं। ओके, अब देखिए ड्राई के लिए मान लीजिए अगर इतना है तो मोटा मोटी याद रखिए कि अगर हमें वेट के लिए निकालना है, वेट अगर मान लीजिए Bagasse है उसमें मान लीजिए कि फिफ्टी परसेंट जो है उसमें मॉइस्चर है, ओके, तो उस केस में लगभग एयर का रिक्वायरमेंट जो होता है मोटा मोटी डबल हो जाता है, ठीक है। तो इसको अगर दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जितना डबल आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। तो वो जो क्वेश्चन आंसर जो पूछा गया था उसमें आप ड्राई बेसिस पे पूछा गया कि वेट बेसिस पे, प्रैक्टिकल बेसिस पे लेंगे तो तेरह पॉइंट सेवन हो सकता है, लेकिन सिक्स भी हो सकता है ड्राई बेसिस पे। तो अगर Theoretical पूछा है तो सिक्स भी उसका आंसर हो सकता है। ओके, बाकी एग्जामिनर उससे क्या आंसर आंसर कंसीडर करता है। ओके, बाकी ये उसका पूरा सोल्यूशन हो गया। आप इसके इसके बेसिस पे आपके यहाँ कितना एयर रिक्वायरमेंट होता है वन के जी Bagasse के लिए आप निकाल सकते हैं। ओके, अगर आपके यहाँ Bagasse यूज होता है तो आप कैलकुले, कैलकुलेशन करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बाकी आपके स्टेट में Bagasse को क्या कहा जाता है या ईख को क्या कहा जाता है या गन्ने को क्या कहा जाता है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।